अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel. So कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही यम्मी सी chicken Maggi recipe. सो यहाँ पर मैंने दो पैकेट मैगी के ले लिया और उसे हाथों से मैंने तोड़ लिया है। तो ये बारह रुपये वाला जो पैकेट आता है वो थे दो और यहाँ पर मैंने चिकन लिया है। तो चिकन को मैंने अच्छे से वॉश करके क्यूब्स में कट कर लिया है और यहाँ मैंने दो से तीन हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया है और ले लिया है मैंने कुछ मटर के दाने, कैप्सिकम, हाफ़ लेमन और प्याज। तो चिकन को यहाँ पर हमें मैरिनेट नहीं करना है, बस यहाँ पर मैं हाफ़ लेमन ऐड कर दूँगी और इसे दस से पंद्रह मिनट का रेस्ट दे देंगे हम। तो यहाँ पे हाफ़ लेमन मैंने ऐड कर दिया है। मैंने अपने चिकन के अकॉर्डिंग ही लेमन ऐड किया। अगर आपके पास चिकन ज़्यादा हो तो आप ज़्यादा ऐड कीजिएगा लेमन। तो बस कढ़ाई हो चुकी है गरम, मैंने यहाँ पर ऑयल ऐड कर दिया है और ऑयल भी मेरा गर्म हो गया है। तो मैंने यहाँ पर प्याज ऐड कर दिया है अपनी। प्याज हल्की सी ब्राउन हो गई है तो मैं अपना डायरेक्टली चिकन ऐड कर दूँगी। चिकन को आपको पंद्रह मिनट का पहले रेस्ट देना है, फिर आप ऐड करेंगे। और मैंने यहाँ पर अपनी सारी सब्जियाँ भी ऐड कर दी हैं। तो सब्जियों को अच्छे से भून लेना है चिकन के साथ। यहाँ पे मैं वन टेबल स्पून दही ऐड करूँगी। दही ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर दीजिए। सो दही को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ स्पाइसेस ऐड कर दिए हैं। हाफ़ टेबल स्पून हल्दी, हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैंने यहाँ मैगी मसाले भी ऐड कर दिए हैं, दोनों पैकेट ऐड कर दिए हैं और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने आधे गिलास के करीब पानी ऐड कर दिया और इसे पंद्रह मिनट हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर कुक होने देना है चिकन को, ताकि चिकन हमारा अच्छे से टेंडर हो जाए। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं और चिकन मेरा यहाँ पर माशाल्लाह बहुत अच्छे से कुक हो गया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है माशाल्लाह। तो यहाँ पर बस हम सिंपली अपनी मैगी ऐड कर देंगे। देन यहाँ पे मैंने दो ग्लास पानी ऐड किया था, क्योंकि मेरे दो पैकेट मैगी के थे तो मैंने यहाँ दो ग्लास पानी ऐड किया था और इसे बस अब हम सिंपली कुक कर लेंगे और कुछ नहीं जाएगा इसमें। तो यहाँ पर जितना भी आपको अगर थोड़ी सूपी मैगी बनानी है तो आप पानी ज़्यादा ऐड कर दीजिएगा। तो बस मुझे इतनी ही मैगी बनानी थी। तो लास्ट में मैंने हरा धनिया ऐड किया है और देखिए मैगी माशाल्लाह बनकर तैयार है। बहुत ही लजीज मैगी बनकर तैयार हुई थी और आपने मेरी पिछली मैगी को भी बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया था। शॉर्ट वीडियो पर आपने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट भी करे थे और लाइक भी करा था सबने। तो इसी वजह से मैं आपके लिए ये chicken Maggie लेकर आई हूँ। आई होप आपको ये रेसिपी भी बहुत अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Thanks for.